मेरे यूट्यूब चैनल पर मैं आज आपका फिर से स्वागत करती हूँ। आज आइए हम पढ़ते हैं कहानी बालगोबिन भगत, जिसके रचनाकार है रामवृक्ष बेनीपुरी। ये कहानी एक व्यक्ति चित्र है। लेखक ने एक ऐसे व्यक्तित्व वाले व्यक्ति का चरित्रचित्रण किया है जो गृहस्थ होते हुए भी अपने चरित्र से साधु व्यक्तित्व वाला है। यानी लेखक ने ये सिद्ध किया है कि साधुपन एक सोच है जो सांसारिकता को त्यागे बगैर भी उसका पालन किया जा सकता है। ये कहानी उच्च आदर्शों को स्थापित करती है। इस तरह की kahaniya हम सभी के जीवन में एक महत्व रखती है। ये कहानी हमारे दिलो दिमाग पर अपनी छाप छोड़ने में सफल कहानी है। अब हम कहानी पढ़ते हैं। नाम है बालगोबिन भगत। ये मझोले कदकाठी के गोरे चिट्टे, सफेद बाल, सफेद बढ़ आई दाढ़ी और साठ से ऊपर की उम्र है इनकी। कपड़े ये बहुत कम पहनते हैं। कमर में लंगोटी मात्र, सर पर कबीरपंथियों सी कनफटी टोपी, जाड़े में एक काली कमली ऊपर से ओढ़ लेते हैं। मस्तक पर चमकता हुआ रामानंदी चंदन, गले में तुलसी की जड़ों की बेडौल माला होती है। एक साफ सुथरा मकान तथा एक बेटा और पतोहू थे इनके। वे खेती भी करते, परिवार था, पर साधु की सभी परिभाषाओं में ये खरे उतरते थे। कबीर को वे साहब मानते थे और उन्हीं के गीतों को गाते, उनके ही आदर्शों पर चलते थे। यानी ये कबीरपंथी थे। खरा व्यवहार करते, कभी झूठ नहीं बोलते, न किसी से बात करने में संकोच करते, न ही झगड़ा मोल लेते। किसी दूसरे की चीज को छूते भी नहीं, यहाँ तक कि दूसरे के खेत में शौच भी नहीं जाते। ये मानते थे कि इनकी सब चीज साहब को अर्पित है। जो कुछ भी खेत में पैदा होता उसे सर पर लाद कर एक कबीरपंथी मठ था, वहां ले जाते और सब भेंट कर देते। फिर वहां से जो प्रसाद के रूप में मिलता वही घर लाते और उसी से गुजर बसर होता। परंतु इन सब से ऊपर था उनका गान, जो कबीर के सीधे सादे पद उनके कंठ से निकलकर सजीव हो उठते। आषाढ़ की रिमझिम में समूचा गांव खेतों में उमड़ पड़ता। कहीं हल चल रहे हैं, कहीं रोपनी होती। धान के खेतों में बच्चे उछल कूद करते, औरतें कलेवा लेकर बैठी रहती और ठंडी पुरवाई ऐसे में आपके कानों में एक स्वर तरंग झनकार सी उठती। balgobin bhagat कीचड़ से लिपटे अपने खेतों में रोपनी कर रहे होते। उनकी उंगली एक एक धान के पौधे को पंक्तिबद्ध खेत में बिठा रही होती और कंठ एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ाकर ऊपर स्वर्ग की ओर जैसे भेज रहे हो। उस संगीत में बच्चे झूम उठते हैं, औरतों के होंठ गुनगुनाने लगते हैं, हलवाहों के पैर थिरकने लगते और रोपनी करने वालों की उंगलियां अजीब क्रम से चलने लगती। लगता ये जादू संगीत का है या भगत का। भादो की अंधेरी रात में बालगोबिन का संगीत गूंजता रहता। बिजली की तड़क, बादलों की गरज, झिल्ली की झनकार या दादुरों की टर टर इन्हें नहीं डुबो सकती। खंजरी डिमक डिमक बजती रहती और वे गा रहे होते। गोदी में पियावा चमक उठे सखिया, चिहुक उठे ना। इसका अर्थ है, हाँ पिया तो गोद में ही है, किंतु वह समझती है वह अकेली है। वह डर जाती है, चमक उठती है, चिहुक उठती है। ये गाना भला किसे न चौंका देता। जब सारा संसार सो रहा होता, balgobin bhagat गा रहे होते, तेरी गठरी में लागा चोर मुसाफिर जाग जरा। कार्तिक के आते ही balgobin bhagat की प्रभातियां शुरू होती तो पूरे फाल्गुन तक चलती। इन दिनों वे सवेरे सवेरे ही उठ जाते। गांव से दो मील दूर नदी स्नान करने प्रातः ही चले जाते और लौटकर गांव के बाहर ही पोखरे के ऊंचे भिंड पर खंजरी लेकर जा बैठते और अपने गाने टेरने लगते। लेखक, जिन्हें देर तक सोने की आदत थी, उन्हें भगत के गानों के आकर्षण ने कटकटाती ठंड में भी पोखर तक जाने को मजबूर कर दिया। जब आसमान के तारे भी नहीं बुझे थे, जब खेत बगीचा घर सब जगह कुहासा छाया हुआ था, ऐसे वक्त में भी एक कुश की चटाई पर पूरब की तरफ मुंह किए काली कमली ओढ़े balgobin bhagat अपनी खंजड़ी लिए बैठे थे। गाते गाते इतने उत्तेजित हो जाते कि लगता अभी खड़े हो जाएंगे। इस ठंड में भी उनके माथे पर पसीने की बूंदें देखी जा सकती थी। इसी तरह गर्मियों के शाम में भी आंगन में संझा जम जाती और गांव के प्रेमी लोगों की मंडली जम जाती, जो उनके ताल में ताल दोहराती जाती और ये ताल सुनाने वालों को ऐसे मुग्ध कर देता कि उनका मन तन पर जैसे हावी हो जाता और वे सभी नृत्यशील होने लगते। परंतु लेखक बताते हैं यहाँ पर कि बाल गोविंद की संगीत साधना का चरमोत्कर्ष उस दिन दिखा था जब उनका इकलौता बेटा मर गया था। उनका बेटा जो थोड़ा सीधा और सुस्त था, परंतु गोविंद कहते ऐसे लोगों को ही ज़्यादा देखभाल और प्यार करने की ज़रूरत होती है। उसकी शादी भी उन्होंने बहुत ही शाद से कराई। बहू बहुत ही सुघड़ और सुशील मिली थी। आते ही पूरे घर की जिम्मेवारी उसने संभाल ली और गोविंद भगत को जैसे सारी सांसारिकता से मुक्त कर दिया। परंतु एक लंबी बीमारी के बाद उनका बेटा मर गया। जब ये देखने लेखक गए तो वहां का नज़ारा देखकर दंग रह गए। गोविंद भगत ने बेटे को आंगन में एक चटाई पर लिटाकर सफ़ेद कपड़े से ढक रखा था। कुछ फूल और तुलसी उसके ऊपर बिखरा दिया था और सिरहाने एक चिराग जला रखा था और उसी के सामने एक आसन बिछाकर उस पर बैठकर गीत गाते चले जा रहे थे, पूरी तल्लीनता के साथ। पतोहू रो रही थी और गोविंद भगत गा रहे थे।
गाते गाते कभी कभी पतोहू के पास जाते और रोने के बदले उसे उत्सव मनाने को कहते कि आत्मा परमात्मा के पास चली गई, विरहिणी अपने प्रेमी से जा मिली, इससे बढ़कर आनंद और क्या हो सकता है। देखने में तो ये उनका पागलपन लग रहा था, परंतु इसमें उनका चरम विश्वास बोल रहा था, वो विश्वास जो हमेशा मृत्यु पर विजय प्राप्त करता रहा है। बेटे के क्रियाक्रम में पतोहू से आग दिलाई और जैसे ही श्राद्ध की अवधि पूरी हुई, बहू के भाई को बुलाकर ये आदेश देते हुए उसे उसके साथ भेज दिया कि इसकी दूसरी शादी कर देना। पतोहू के लाख जिद करने पर कि उन्हें कौन देखेगा, वो उनकी सेवा में बाकी दिन गुजारना चाहती है, उसे कड़ाई के साथ आदेश सुना दिया कि तू जा, नहीं तो मैं घर छोड़कर चला जाऊंगा। बालगोबिन की मौत वैसी ही हुई जैसे वे चाहते थे। हर वर्ष वे गंगा स्नान करने जाते, जिसमें उनका मुख्य उद्देश्य होता संतों के साथ समागम और लोक दर्शन। वे तीस कोस पैदल ही चलकर जाते, रास्ते में कुछ नहीं खाते, घर से ही खाकर निकलते और वापस घर आते तभी खाते। चार से पांच दिन उन्हें आने और जाने में लग जाते। रास्ते भर वे खंजरी बजाते गाते जाते और कहीं रास्ते में अगर पानी मिलता तो पी लेते। इस उपवास में भी उनकी मस्ती में कोई कमी नहीं होती। बुढ़ापा आ गया था, परंतु जोश जवानों वाले ही थे। परंतु इस बार जब वे लौटे तो तबीयत उनकी सुस्त थी, बुखार भी आने लगा था, परंतु उनके दैनिक क्रियाकलाप में कोई फर्क नहीं आया। न आराम करते और न किसी के मना करने पर नहाना धोना ही बंद किया। उस दिन भी उन्होंने संध्या गीत भी गाया, परंतु मालूम होता था जैसे धागा टूट गया हो, माले का एक एक दाना बिखरा हुआ हो जैसे। सुबह जब लोगों ने गोविंद भगत का गीत नहीं सुना, तब जाकर देखा तो balgobin bhagat अब इस दुनिया में नहीं रहे, उनका सिर्फ पंजर पड़ा हुआ था। ये थी कहानी एक ऐसे व्यक्ति की जो सांसारिकता में रहकर भी अपने मन से, अपने विचार से साधु था और उसका पालन उसने सारी जीवन किया। इस कहानी को लिखने का उद्देश्य लेखक का यही रहा होगा कि सांसारिकता का मतलब ये नहीं होता कि हम हृदय से, हम मन से साधु नहीं हो सकते। साधु एक व्यक्तित्व है जो कहीं भी किसी भी समय उसका पालन किया जा सकता है। सांसारिकता को निभाते निभाते, अपने दायित्व को निभाते निभाते भी हम साधुपन का पालन कर सकते हैं। यह एक सोच है, विचार है। जिस व्यक्ति का विचार ऐसा होगा उसे कोई अपनी राह से भटका नहीं सकता।
ये थी कहानी और इसका संदेश। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में कुछ और कहानियों के साथ। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह की kahaniya लेकर आती रहूँगी। फिर आपसे मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।